ग्रेडियंट का मतलब क्या होता है तो ग्रेडियंट का मतलब अगर हम समझें तो ग्रेडियंट मेंज एक तरह से चाड़ाई हम कह सकते हैं स्लोप कह सकते हैं जैसे अगर हम कोई देखते हैं रोड बनी हुई है और उसमें इस तरह का कुछ एंगल हमें देख रहा है यानि कि उसके उपर चड़ाई है कोई पर चड़ेगा तो उसको थोड़ी से दिक्कत तो आएगी आएगी क्योंकि यहां पर उसको चड़ाई के उप और इंगल बनता है और उसी स्टोप वो यहां पर क्या कहेंगे ग्रेडियेंत तो अब हमें इसकी कैलकुलेशन कैसे करनी है यसे अगर हमें कोई function दे रख य है y is equal to fx और से जहां से वह èx और y दे रख है और हमएं find out करना उसका gradient कि उसका slope कैसा है उसका gradient क्या है तो हम कैसे find out करेंगे तो first step में हम उसको differentiate करेंगे differentiate करना that means dy by dx निकालेंगे and second step में value put कर देंगे substitute कर देंगे for example अगर हमें given है y is equal to 4x3 minus 5x square minus 6x plus 8 यह अगर हमें given है तो first step हम क्या करेंगे dy by dx की value find out करेंगे तो dy by dx यहां पर आजाएगा कितना 12x square minus 10x minus 6 अब question में जो coordinate दे रखा है x,y वो माल लेते हैं 0,2 यह दे रखा है तो हमें value किसकी put करनी है इस x की value put करनी है तो 12 l into 0 का square minus 10 into 0 minus 6 इसको solve करने से कितना जाएगा हमारे पास minus 6 कम बोल रिंगे gradient of the curve is minus 6 इसी टाइप का एक और question हमारे पास यहां available है find the gradient of the curve y is equal to 3x square minus 5x plus 4 यह equation given है at the point 1,2 point 1,2 है तो first step में हमने किया dy by dx तो 6x minus 5 इस इस दे फर्स step second step में क्या करेंगे dy by dx इसके अंदर हम value put करेंगे x equal to 1 तो 6 into 1 minus 5 तो कितना आ गया 1 तो जहां पर coordinate 1,2 है वहां gradient कितना रहा है 1 तो यह सबसे simplest question था gradient को कैसे find out करते हैं कैसे solve करते हैं अब उसके बाद आज हम कुछ additional कुछ misleading questions करेंगे उससे पहले हम यह one and two first and second यह दोनो questions all कर लेते हैं first में का है the gradient of the curve y is equal to equation given है at x equal to 0 तो gradient हमें find out करना है तो first step में d y by dx हम find out करेंगे तो कितना जाएगा six x square minus six x minus 12 अब x की value put करने है जीरो तो final answer कितना एगा minus 12 तो अगर कहीं पर भी x equal to 0 है तो हम directly क्या कर सकते हैं उसका answer find out कर सकते हैं जैसे जैसे देखो अगर differentiate किया तो यह 8 का differential तो बन जाएगा 0 इसको मैं सोचना ही नहीं है फिर x cube तो यहां पर हम x की value जब put करेंगे तो यह भी overall 0 बन जाएगा because x हमारा 0 है यह भी 0 बन जाएगा सिर्फ बचेगा क्या जो minus 12 x है तो उसका x remove हो चुका होगा और only minus 12 बच जाएगा तो इस तरह से directly हम यहां से answer निकाल सकते हैं minus 12 पूरा solve करने की जिरुत नहीं है practice करते करते हमें click हो जाएगा habit हो जाएगी कि हम directly उस equation को देख करके answer pick कर सकते हैं सिधा minus 12 इसी तरह से अगर आप next equation में try करो question number second के अंदर तो आप को इसी तरह से answer मिल जाएगा x equal to 0 है तो हमें पता है कि जो last वाला minus 3x है उसका x remove हो जाएगा क्या बचेएगा minus 3 तो minus 3 is the answer तो पूरा differentiate करके value put करने की ज़रूत ही नहीं है डारेक्ट भी हमारा answer आ सकता है अगर डारेक्ट निकालने में कोई confusion है तो अपकोर्स आपको पूरे method से करना चाहिए लेकिन अगर आप और short trick apply कर सकते हो तो method apply करने की कोई जरूत नहीं है तो यह तो होगे हमारा gradient का point और अब हम आते हैं कुछ additional कुछ miscellaneous questions के उपर okay so next question हम लिखते है x is equal to a t square y is equal to 2 a t and find करना है हमें d2y by dx square यह हमें find out करना है तो यहाँ पर हमें पता है कि x को t की terms में लिखा गया है y को भी t की terms में लिखा गया है तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा पहले हम first step में calculate करेंगे dx by dt dx by dt हम calculate करेंगे तो हमें differentiate करना है with respect to t तो कितना जाएगा 2 a t similarly हम करेंगे dy by dt dy by dt करेंगे तो कितना जाएगा 2 a अब next step में हमें क्या चाहिए dy by dx चाहिए तो उसके लिए हम क्या करते हैं dy by dt whole divided by dx by dt तो numerator में आएगा 2 a denominator में आएगा 2 a t that is one upon t तो one upon t क्या चुका है one upon t है dy by dx one upon t is dy by dx हमें find करना है d2y by dx square मतलब इस differential का भी differential करना है तो बेंकुल easy task हो जाएगा तो हम करते हैं one upon t को differentiate तो one upon t को differentiate करना है तो कितना minus one upon t square लेकि एक और point यहां भी ध्यान रखना है क्योंकि हम dy by dx calculate कर रहे हैं और यहां पर हम differentiate कर रहे है t को तो हमारा जो differentiation है basically वो है with respect to x क्योंकि differentiation with respect to x से कैसे पता चला है क्योंकि upon में dx है upon में dx है तो हम x के respect में differentiate कर रहे हैं तो जब x के respect में differentiate करेंगे तो आगी क्या लग जाएगा dt by dx जैसे हम पहले करते थे dy by dx वैसे हमने यहां लिखा dt by dx तो अब यहां पर next क्या करेंगे dt by dx की value अभी हमने उपर calculate की है dt by dx क्या हमारे पास available है तो देखे dx by dt हमने उपर calculate किया था 2 a t 2 a t तो इसको हम reciprocal करके यहां पर लिख सकते हैं तो minus 1 upon t square into 1 upon 2 a t तो यहां से result आदाएगा minus 1 upon 2 a t q तो यह क्या आगे हमारे पास d2 by by dx square क्या हमारे तो झाल तो झाल झाल क्या यह झाल क्या नेक्स्स पैटर्न को हम रिकॉल करते हैं, नेक्स्स ग्वेशन लिखेंगे, y is equal to root of, अब लिखाए, log x, plus, again root of, और फिर लिखाए, log x, plus, root of log x, plus, and so on, up to infinity, तो जब ऐसा कुछ होता है, कि सेम चीज बार बार repeat, repeat, repeat हो रही है, तो जहां से हमारा second repetition होता है, जहां से हमारी second value आती है, उसको हम वापस क्या ले लेते हैं, y, तो अगर हम इसको ध्यान से अब्जब करें, तो यह जो value है, यह तरह से हमें y ही दिख रही है, तो हम इसको यहां पर रख देंगे y, so y is equal to root of log x plus y, इस तरीके से हमने इसको लख लिया, अब क्योंकि root लगा है, root को remove करने के लिए हम क्या करेंगे, यह squaring both the sides, तो हमने किया y square is equal to log of x plus y, यह आ चुका है, अब हमें क्या करना है, differentiate करना है with respect to x, तो हमने लिखा differentiating with respect to x, x के respect में इसको differentiate करते हैं, so y square का differential क्या हो जाएगा, y square का बन जाएगा 2y, क्योंकि हम x के respect में differentiate कर रहे हैं, तो आगे लिखा जाएगा dy by dx, is equal to log x का differential होता है, 1 upon x, and y का differential क्या हो जाएगा, y का तो ऐसा होता है 1, और आगे लग जाएगा dy by dx, चले यह हो चुका है, अब next step में क्या करेंगे, dy by dx को हम एक साथ में ले लेंगे, तो 2y dy by dx minus dy by dx equal to 1 upon x, dy by dx हमने common ले लिया, तो पीछे हमारे पास क्या बच जाएगा, 2y minus 1 is equal to 1 upon x, so dy by dx equal to 1 upon x into 2y minus y, तो यह आचुका है हमारा फाइनल आज़ा, तो यह pattern भी हमने कर रखा था पहले, तो इसको हमने recall कर लिया, अब next pattern हम ऐसा लेते हैं, जिसके अंदर logarithm की कुछ properties काम में आती है, और वो थोड़ा सा lengthy question कहीं बार tricky question या technical question हमें लग सकता है, तो अब उसको हम समझते हैं कैसे करना है, तो next question is, y is equal to log of bracket e to the power of x, x minus 2 upon x plus 2, power में है 3 by 4, तो सबसे पहले log की properties को हम recall करते हैं, अगर कहीं पर भी होता है log m into n, तो उसको हम लिख सकते हैं, log of m plus log of n, अगर division होता है, log of m upon n इस format में अगर होगा, तो हम उसको लिखेंगे log of m minus log of n, तो जा division होगा, वहाँ minus लग जाता है, और जा multiplication होगा, वहाँ पर addition लग जाएगा, तो अब यहाँ पर अगर हम देखें, इन दो functions हमें देख सकते हैं, e x first और second x minus 2 upon x plus 2, तो हम इन दोनों को split कर देते हैं, first वाले property में apply कर देते हैं logarithm की, तो इसको apply करने के बाद क्या आता है वो देखते हैं, y is equal to log of e to the power of x plus, again log of x minus 2 upon x plus 2, और hold to the power हो जाएगा कितना 3 by 4, चले यह आ चुका है, अब उसके बाद अगर base में कुछ भी नहीं लिखा होते हैं, तो हमें पता है क्या होगा e होगा, next हम इसको थोड़ा और simplify कर सकते हैं, कि जब हम यह देखते हैं कि log के आगे जो value लिखी है, और उसके उपर कोई भी power होती है, तो power जब करके आगे आ जाती है, जैसे अगर ऐसा कुछ लिखा है log of x to the power of a, इसको हम क्या लिखेंगे a into log of x, तो उसी तरह से यहां हम इसको simplify करते हैं, x जब करके आगे आगे, पीछे बचा log of e to the base e, plus 3 by 4 again power में है, यह आ गया जाएगी, और फिर हमारे पास बच गया log of x minus 2 upon x plus 2, now second property अब हमें ध्यान में रखनी है, log of m upon n, m upon n है तो वही type का format हमें दिख रहा है log of x minus 2 upon x plus 2, तो m upon n की format में है, तो हम इसको कैसे लिखेंगे, तो next step में दिखते हैं, x, log e base e क्या होता है, 1 होता है तो इसको as it is रख देंगे, plus 3 by 4, और फिर log of m upon n का formula पर लगाते हैं, तो log of x minus 2, फिर minus log of x plus 2, इधर हमारे पास है y, अब इसको में जितना simplify हो सकता था, उतना simplify कर दिया, by using properties of logarithm, अब हमारा main step आता है, वो है differentiating with respect to x, तो x के respect में differentiate करेंगे, तो y को क्या लिखेंगे, dy by dx is equal to, x का differential क्या होगा 1, 3 by 4 हमने या रखा as it is, now log of x minus 2, तो log of x का differential में पता हो है, 1 upon x होता है, यहां बन जाएगा 1 upon x minus 2, into x का differential जो क्यों होता है 1, तो वापस यही आने वाला है, minus log of x plus 2 का, तो 1 upon x plus 2, next step में क्या परेंगे, LCM ले लेंगे, तो LCM आजाएगा हमारा x minus 2, into x plus 2, तो यहां हमने लिखा, x plus 2, minus of x, and then plus का 2, फिर नेक्स स्टेप में, हम जो cancel हो रहा है, cancel out कर देते हैं, x और x जा cancel हो किया, क्या बचा हमारे पास, 1 plus 3 by 4, upon में है x minus 2, x plus 2, numerator में बचा है हमारे पास 4, तो 4 से 4, cancel out हो जाएगा, और पीछे क्या बचेगा हमारे पास, 1 plus 3 upon x square minus 4, again क्या करेंगे, LCM ले लेंगे, x square minus 4 हमारा LCM आ गया, numerator में x square minus 4 plus 3, तो final answer बचेगा हमारे पास, x square minus 1 upon x square minus 4, this is dy by dx, इंपोर्टेंट इस question में मेंनी क्या था properties लोग आरे था बचेगा हमारे ने हैं। जो हमने अप्लाए था था। चलिए यह हो चुका है अब लेते हैं हम एक और पैटन x to the power of y is equal to y to the power of x and find dy by dx dy by dx find करना है तो इसको अगे simplify करना पड़ेगा पहले हमें तो simplify करने के लिए क्या करेंगे taking logarithm both the sides taking log both sides दोनों sides logarithm लेते हैं तो क्या हो जाएगा log of x to the power y is equal to log of y to the power of x property apply करते हैं y jump करके आगया जाएगा y log x is equal to x log of y अब क्या करेंगे differentiate करेंगे with respect to x x के respect में differentiate करना है तो अगर हम left hand side में देखें y into log x है दोनों variable multiply के अंदर है तो हमें uv rule apply करना पड़ेगा तो uv rule apply करते हैं y d by dx of log of x plus log of x as it is रहेगा और इदर हम करेंगे d by dx of y is equal to x then d by dx of log y plus log y d by dx of x तो उसको solve करने पर क्या आएगा y upon x plus log of x d by by dx is equal to x upon y plus x upon y के आगे हमें और क्या लगाना पड़ेगा d by by dx किकी वो log of y है तो हमने लगाया d by by dx plus log of y as it is रहेगा and x का डिफेरेंशल गिरना होगा 1 तो इंटू 1 next step में हम क्या करते हैं always d by by dx को एक तरफ कर लेते हैं so log of x d by by dx minus x upon y d by by dx is equal to log of y minus y upon x so d by by dx आचुका है common पीछे बचा log of x minus x upon y is equal to log of y minus y upon x और हम यहाँ चाहे तो LCM भी इसको ले सकते हैं तो LCM आ चुका है x तो numerator में आ जाएगा x log by minus y upon x left hand side के अंदर और धान दाएगा हिखे हैं so left hand side के अंदर भी हम यहाँ पर क्या ले लेते हैं LCM ले लेते हैं so dy by dx और LCM आगे हमारे पास y So y log x minus x is equal to x log y minus y upon x यह आ चुका है अब finally हम यहाँ पर क्या करेंगे इसको simplify करेंगे So dy by dx इसको हम लेख सकते है y upon x numerator में आ जाएगा x log y minus y upon y log x minus x चीक है एक और क्वेश्नम कर लेते हैं इस पैटर्न का x to the power of y and y to the power of x is equal to a यह मैं given है equal to a अब क्योंकि अगेन यहाँ पर two variables और मैं पता है पहले मैं simplify करना पढ़ेगा उसके बाद ही differentiate कर पाएंगे तो क्या करेंगे taking logarithm both the sides तो हमने यहाँ पर लिया logarithm of x to the power of y and y to the power of x is equal to log of a अब क्योंकि log m into n वाली property यहाँ पर apply हो रही है तो हम apply कर देंगे log of x to the power of y plus log of y to the power of x is equal to log of a power में है value तो वो jump करके आगया जाएगी तो y log of x plus x log of y is equal to में आजाएगा log of a now differentiating with respect to x x के respect में हम उसको differentiate करेंगे तो x के respect में करेंगे तो जिस pattern से अभी हमने differentiate किया था uv rule लगा के बिल्कुल वैसी हमें apply करना है तो लिखेंगे y dy dx of log x फिर हम लिखेंगे plus log of x dy dx of y यह थे मारा first part हो गया अब second part का differential करेंगे so x dy dx of log y plus log y dy dx of x equal to में है log of a अब log of a का differential क्या होता है 0 होता है because यह constant है तो हम चीधा यह उसको लिख देते हैं equal to में 0 so क्या बचेगा हमारे पास y upon x plus log of x dy by dx plus x upon y dy by dx plus log y and x का differential केतना हो गया 1 equal to में है 0 now जहां पर dy by dx से वो common ले ले लेते हैं log of x plus x upon y और इन में common है dy by dx remaining को हम opposite side में transfer कर देते हैं minus y by x and minus log of y चला यह आ गया है अब हम क्या करेंगे lc ले ले लेते हैं तो lc लेने पर यहां जाएगा y log of x plus x upon y dy by dx इदर minus y minus x log y upon x so final result हम लिख सकते हैं dy by dx is equal to y upon x numerator में आ जाएगा y plus x log y हमने minus को बाहर common ले लिया है तो इसलिए numerator की values बनें positive और बाहर आ चुका है negative sign upon में आ जाएगा y log of x plus x so this is the final result तो इस तरीके से हमें